नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में खुल रहे छोटे बच्चों के स्कूल। राज्य में अब कक्षा एक से पाँच के लिए भी स्कूल खुल सकते हैं। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इसे लेकर गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग को प्रस्ताव भेजा है। बता दें, अभी तक कक्षा छः से बारह तक के स्कूलों को खोलने की ही अनुमति थी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने बारह नवंबर को आयोजित होने वाले नेशनल अचीवमेंट सर्वे का हवाला देते हुए स्कूलों को खोलने की अनुमति मांगी है। बता दें, इस सर्वेक्षण के माध्यम से कक्षा तीन, पाँच, आठ एवं दसवीं के विद्यार्थी का मूल्यांकन होगा। इसके लिए सीबीएसई द्वारा एक परीक्षा ली जाएगी। इस सर्वेक्षण में झारखंड के बच्चों का परफॉर्मेंस खराब न हो, इस कारण स्कूलों को खोलने पर जोर दिया जा रहा है। झारखंड में मौसम का मिजाज बदलने वाला है। बता दें, बारिश से लोगों को राहत मिलेगी और अब ठंड दस्तक देगी। गुरुवार 21 अक्टूबर से मौसम साफ रहने की संभावना है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो सुबह में कोहरा या धुंध हो सकता है। इसके साथ ही तापमान धीरे धीरे गिर सकता है। इससे लोगों को ठंडक महसूस होने लगेगी। बता दें, रांची में आकाश में बादल छाए रहने का अनुमान है। एक से दो बार कहीं-कहीं हल्की बारिश हो सकती है। ग्यारहवीं राष्ट्रीय महिला जूनियर हॉकी प्रतियोगिता का उद्घाटन। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि सिमडेगा के लिए आज अविस्मरणीय दिन है। सिमडेगा में फिर राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। एक ओर ग्यारहवीं राष्ट्रीय महिला जूनियर हॉकी प्रतियोगिता 2021 का शुभारंभ हो रहा है, वहीं दूसरी ओर बड़े पैमाने पर सिमडेगा में विभिन्न योजनाओं का शिलान्यास, उद्घाटन एवं युवाओं को नियुक्ति पत्र सौंपा गया। हॉकी को उसकी पराकाष्ठा और खिलाड़ियों को उम्दा संसाधन उपलब्ध कराने के उद्देश्य से अंतर्राष्ट्रीय स्तर के हॉकी स्टेडियम के निर्माण की आधारशिला रखी गई। बता दें, यहाँ आयोजित प्रतियोगिता की गूंज दूर तलक जाएगी। सरकार का संकल्प है कि खेल में जहाँ की संभावनाएं हैं वहाँ खेल को बढ़ावा दिया जाएगा। रघुवर दास आंदोलनरत सहायक पुलिसकर्मियों से मिले। झारखंड की राजधानी रांची के मोराबादी मैदान में अपनी मांगों को लेकर सहायक पुलिसकर्मी डटे हुए हैं। बता दें, आंदोलन के चौबीसवें दिन बुधवार को पूर्व सीएम रघुवर दास इनसे मिलने पहुंचे। उन्होंने झारखंड सरकार को उनकी मांगों पर सहानुभूतिपूर्वक विचार करने की बात कही। वहीं अपनी मांगों के समर्थन में आंदोलनरत सहायक पुलिसकर्मियों ने श्री दास को एक ज्ञापन भी सौंपा। बता दें, बुधवार को झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास 24 दिनों से अनशनरत सहायक पुलिसकर्मियों से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने हेमंत सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि इस सरकार ने पिछले साल जो वादा किया था उसे अब तक पूरा नहीं कर पाई है।
पंचायत चुनाव से पहले पंचायत सचिवों की नियुक्ति हो। झारखंड में पंचायत सचिव अभ्यर्थियों ने जल्द से जल्द रिजल्ट प्रकाशित करने की मांग को लेकर डिजिटल आंदोलन चलाया। बता दें, बुधवार को ट्विटर पर पंचायत सचिव की नियुक्ति प्रक्रिया से संबंधित मुद्दा छाया रहा। राज्य भर के अभ्यर्थी पंचायत चुनाव से पहले पंचायत सचिव नियुक्ति प्रक्रिया पूरी करवाने की मांग झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से कर रहे थे। युवाओं ने पंचायत चुनाव से पहले पंचायत सचिव नियुक्ति पूरी करो हैशटैग से करीब डेढ़ लाख ट्वीट किए। इस दौरान राज्य के कई नेताओं ने उनके समर्थन में आवाज़ उठाई। झारखंड हॉकी ने तमिलनाडु को आठ एक से किया पराजित। हॉकी की नर्सरी झारखंड के सिमडेगा में आयोजित ग्यारहवीं नेशनल महिला जूनियर हॉकी चैंपियनशिप के उद्घाटन मैच में झारखंड हॉकी का दबदबा रहा। बता दें, बुधवार को झारखंड हॉकी महिला की टीम ने तमिलनाडु की टीम को आठ एक से पराजित कर बेहतर शुरुआत की। चैंपियनशिप का उद्घाटन सीएम हेमंत सोरेन ने किया। झारखंड के गैर सरकारी स्कूलों के लिए सत्रह पॉइंट पाँच पाँच करोड़ जारी। प्राथमिक शिक्षा निदेशालय ने राज्य के गैर सरकारी सहायता प्राप्त प्राथमिक विद्यालयों के लिए सहारा अनुदान के रूप में सत्रह पॉइंट पाँच पाँच करोड़ रुपए जारी कर दिए हैं। बता दें, यह अनुदान राशि पंद्रह जिलों के स्कूलों में कार्यरत शिक्षकों के वेतन के लिए जारी की गई है। इसमें बोकारो, चतरा, देवघर, धनबाद, गढ़वा, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, लातेहार, लोहरदगा, पाकुड़, पलामू, रांची, साहेबगंज तथा सिमडेगा शामिल हैं। इस राशि से उन शिक्षकों का ही वेतन भुगतान होगा जिनकी सेवा संपुष्टि हो चुकी है। झारखंड में शैक्षणिक सत्र जून माह तक बढ़ेगा। राज्य सरकार सरकारी स्कूलों के शैक्षणिक सत्र को जून माह तक बढ़ाने की तैयारी कर रही है। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इसे लेकर प्रस्ताव तैयार किया है। बता दें, कोरोना के कारण कई माह तक स्कूलों के बंद रहने के कारण सत्र की अवधि तीन माह के लिए बढ़ाई जाएगी। हालांकि राज्य सरकार ने सिलेबस में पच्चीस फीसद तक की कटौती भी की है। संशोधित सिलेबस जारी कर दिया गया है। वायरल बुखार पीड़ितों की संख्या बढ़ी। मौसम में बदलाव होने से इन दिनों जिलों में बीमारों की संख्या बढ़ रही है। बता दें, इससे निजी व सरकारी अस्पतालों में बड़ी संख्या में मरीज इलाज कराने के लिए पहुंच रहे हैं। चिकित्सकों की माने तो बीमारों में सर्वाधिक मामले वायरल बुखार से पीड़ित ही इलाज के लिए आ रहे हैं। अधिकतर मरीजों को सर्दी, बुखार व खांसी जैसे लक्षण हैं। ऐसे मरीजों की कोरोना जांच भी कराई जा रही है, लेकिन कोरोना पॉजिटिव के मामले नहीं आ रहे हैं। झारखंड में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ अट्ठाईस है। भारत में अठारह हज़ार तीन सौ सत्तावन नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख बहत्तर हज़ार पाँच सौ उन्नीस है।
सीएम हेमंत ने सिमडेगा में उनासी लोगों को दिया नियुक्ति पत्र। सीएम हेमंत सोरेन बुधवार को सिमडेगा पहुंचे। यहां अंतर्राष्ट्रीय एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम का शिलान्यास किया। बता दें, सीएम ने उनासी लोगों को नियुक्ति पत्र प्रदान किया। उन्होंने ग्यारहवीं हॉकी इंडिया राष्ट्रीय जूनियर महिला हॉकी प्रतियोगिता का विधिवत उद्घाटन किया। मुख्यमंत्री के आगमन को लेकर शहर में सुरक्षा के कड़े प्रबंधन किए गए हैं। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने चौदह करोड़ की लागत से बनने वाले अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का शिलान्यास किया। धनबाद जज हत्या मामला। धनबाद के जिला एवं सत्र न्यायाधीश उत्तम आनंद की हत्या की गई थी। बता दें, ऑटो चालक लखन वर्मा और उसके सहयोगी राहुल वर्मा ने जानबूझकर जज को ऑटो से टक्कर मारी, जिसके कारण उनकी मृत्यु हो गई। बुधवार को न्यायालय में आरोप पत्र समर्पित करते हुए सीबीआई ने दोनों के खिलाफ यह आरोप लगाया है। बता दें, सीबीआई ने चार्जशीट में दोनों पर हत्या करने के साथ साथ साक्ष्य छुपाने का भी आरोप लगाया है। लखन वर्मा और राहुल वर्मा ने किसके कहने पर जज की हत्या की, इसका जिक्र आरोप पत्र में नहीं है। बता दें, सीबीआई ने दोनों के खिलाफ चार्जशीट सौंपते हुए अनुसंधान जारी रखने की बात कही है। पुष्पा देवी को झारखंड सेवा रत्न अवार्ड से सम्मानित। डहर सोसाइटी फाउंडेशन अनगड़ा की सचिव पुष्पा देवी को विश्व सेवा परिषद रांची ने बुधवार को झारखंड सेवा रत्न अवार्ड 2021 देकर सम्मानित किया। बता दें, सम्मान समारोह का आयोजन केंद्रीय पुस्तकालय रांची में किया गया। पुष्पा को यह पुरस्कार रांची विवि की कुलपति डॉक्टर कामिनी कुमार ने महिला सशक्तिकरण के क्षेत्र में किए गए काम के लिए दिया। शहीद पुलिसकर्मियों को याद करेगी झारखंड पुलिस। झारखंड पुलिस गुरुवार को पुलिस संस्मरण दिवस के मौके पर शहीद पुलिसकर्मियों को याद करेगी। संस्मरण दिवस के मौके पर मुख्य समारोह जैप परिसर में होगा, जहां डीजीपी नीरज सिन्हा शहीद को श्रद्धांजलि देंगे। बता दें, सभी जिलों में शहीदों की याद में अलग अलग कार्यक्रम होंगे। इस दौरान हर जिलों में एसपी अपने जिले के शहीद परिवार की समस्याएं भी सुनेंगे। आयुष्मान भारत योजना का झारखंड मॉडल देश भर में किया जाएगा लागू। राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के सीईओ आर एस शर्मा बुधवार को आयुष्मान योजना के कामों की निरीक्षण के लिए रांची पहुंचे थे। उन्होंने रांची सदर अस्पताल, सीएचसी रातू और रानी चिल्ड्रेन अस्पताल का दौरा किया। बता दें, झारखंड में आयुष्मान के काम काज के तरीके से वे प्रभावित दिखे और झारखंड के आयुष्मान मॉडल को देश भर में लागू करने की बात कही। इंस्पायर अवार्ड के लिए राज्य भर से 20 प्रतिशत ही आवेदन। विद्यार्थियों के इनोवेटिव आइडियाज को बढ़ावा देने के लिए शुरू किए गए इंस्पायर अवार्ड को लेकर झारखंड के स्कूल बहुत गंभीर नहीं है। इस बात का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि इंस्पायर अवार्ड के लिए पूरे राज्य से अब तक मात्र 20 प्रतिशत ही रजिस्ट्रेशन हो सका है। बता दें, रांची जिला से मात्र 15 प्रतिशत रजिस्ट्रेशन हुआ है। क्षेत्रीय शिक्षा संयुक्त निदेशक दक्षिण छोटा नागपुर प्रमंडल सह राज्य के नोडल पदाधिकारी अरविंद विजय द्वारा बार बार पत्राचार के बाद भी स्कूलों द्वारा रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया में बहुत इजाफा नहीं हो रहा है। चांडिला में छप्पन हाथियों का झुंड। सरायकेला खरसावां के चांडिला अनुमंडल में छप्पन हाथियों प्रवेश कर गए हैं। बता दें यह झुंड ईचागढ़, नीमडीह और चौका के इलाके में है। इसे लेकर दहशत का आलम है। इसमें 25 हाथियों का झुंड तमाड़ से आया है, जो ईचागढ़ के पुटाम के जंगल में है, जबकि नीमडीह में जो हाथियों का झुंड पश्चिम बंगाल से आया है, जबकि चौका के कुरली में जो पंद्रह हाथियों का झुंड है वह खरसावां से आया है। बता दें जानकारी मिलने पर लोग उन रास्ते से हट गए हैं। वे लोग सुरक्षित स्थान से हाथियों को देखने के लिए पहुंचे। बांग्लादेश की घटनाओं को लेकर राज्यपाल को ज्ञापन। विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ताओं ने बुधवार को उपायुक्त के माध्यम से ज्ञापन सौंपकर हिंदुओं और मंदिरों पर हो रहे इस्लामिक जिहादियों से बचाने के लिए कड़े कदम उठाने की मांग की है। बता दें प्रतिनिधिमंडल में विहिप के जिला अध्यक्ष विनोद जायसवाल, मंटू भगत, विकास मिश्रा शामिल थे। सरकार गिराने की साजिश के आरोपों की जांच सीबीआई करे रघुवर दास। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने कहा है कि प्रदेश की हेमंत सोरेन सरकार तमाम मोर्चे पर विफल है। विफलताओं से जनता का ध्यान हटाने के लिए वह बार बार अफवाह उड़ा रही है कि विरोधी उनकी सरकार गिराने की साजिश कर रहे हैं। रघुवर दास ने रांची में पत्रकारों से बात कर रहे थे। उन्होंने कांग्रेस झारखंड मुक्ति मोर्चा के दो विधायकों द्वारा सरकार गिराने की साजिश का आरोप लगाते हुए तीन महीने के भीतर अलग अलग थानों में दर्ज कराई गई प्राथमिकी को झूठ का पुलिंदा पूरी तरह प्लांटेड करार देते हुए कहा कि अगर हेमंत सोरेन की सरकार की हिम्मत है तो वह इन मामलों की जांच सीबीआई से कराने की अनुशंसा करे। पाँच साल तक के बच्चों का आधार बिना भी होगा आयुष्मान योजना में इलाज। पाँच साल तक की उम्र के बच्चों का आधार में इनरोलमेंट नहीं है या फिर राशन कार्ड में नाम दर्ज नहीं है तब भी आयुष्मान भारत योजना के तहत उनका इलाज किया जाएगा। बता दें ऐसे बच्चों का इलाज अब उनके माता पिता के राशन कार्ड के आधार पर भी किया जा सकेगा। अब तक अधिकतम एक वर्ष की उम्र वाले बच्चे के लिए ही यह सहूलियत दी जाती थी। यह बातें CEO doctor R S Sharma ने बुधवार को जानकारी दी है। रांची में ट्रैफिक नियम तोड़ने वालों से 10 माह में सात पॉइंट आठ तीन करोड़ का जुर्माना। राजधानी की यातायात पुलिस ने ट्रैफिक नियम तोड़ने वालों से जनवरी से 18 अक्टूबर 2021 तक सात करोड़ तिरासी लाख बयालीस हजार रुपये का जुर्माना काटा है। बता दें सबसे दिलचस्प है कि पुलिस ने बिना हेलमेट के पीछे बैठने वालों और बिना सीट बेल्ट के चलने वालों से सबसे ज़्यादा जुर्माना काटा है। पिछले दस माह में बिना हेलमेट के दो पहिया के पीछे बैठने वालों की संख्या उनासी सौ उनसठ है, जबकि बिना सीट बेल्ट के चलाने वालों की संख्या तैंतालीस सौ अट्ठाईस है।
झारखंड सरकार डाकिया योजना का कराएगी ऑडिट। झारखंड सरकार आदिम जनजाति खाद्य योजना यानी डाकिया योजना का 22 अक्टूबर से सोशल ऑडिट कराएगी। इसके तहत योजना से जुड़े तिहत्तर हजार छः सौ सत्तर आदिम जनजाति परिवारों के घर घर जाकर उनकी समस्याएं सुनी जाएगी। इसके बाद सुधार के लिए हर संभव प्रयास किए जाएंगे, साथ ही नीतिगत निर्णय लिए जाएंगे। बता दें, योजना के लाभुकों से जानकारी ली जाएगी कि क्या सरकार की ओर से शुरू की गई योजना के तहत उन्हें राशन मिलता है, हर माह किस सप्ताह उन्हें राशन मिलता है, राशन लाने के लिए कितनी दूरी तय करनी पड़ती है और कितना खर्च आता है। झारखंड में बंद हुआ किसानों की ऋण माफी योजना। किसानों की ऋण माफी योजना चार माह से बंद है। बता दें, किसानों का जून के बाद ऋण माफ नहीं हुआ है। पब्लिक फंड मैनेजमेंट सिस्टम से राशि भुगतान में हुई त्रुटि के बाद ऋण माफी रोक दी गई है। किसानों का जून के बाद ऋण माफ नहीं हुआ है। बता दें, पब्लिक फंड मैनेजमेंट सिस्टम से राशि भुगतान में हुई त्रुटि के बाद ऋण माफी रोक दी गई है। कई जिलों में ऋण योजना तय नियम से अलग हो गए हैं, इस कारण जिलों को इसमें सुधार करने के लिए कहा गया है। तब तक के लिए योजना में भुगतान रोक दिया गया है। झारखंड हॉकी टीम में दो जुड़वा बहनें। झारखंड के सिमडेगा जिले की दो जुड़वा बहनों ने झारखंड टीम में अपनी जगह बनाई है। बता दें, गरीबी में पली बढ़ी करंगागुड़ी की दो बहनें किरण बाड़ा तथा काजल बाड़ा ने अपने बड़े पिता स्वर्गीय स्तानिसलास बाड़ा से प्रभावित होकर हॉकी खेलना शुरू किया था। उन्हीं को देखकर दोनों बहनों ने हॉकी की शुरुआत की। इस दौरान दोनों को कई परेशानियों का सामना करना पड़ा। आपको बता दें कि इनके बड़े पिता स्तानिसलास बाड़ा भारतीय हॉकी टीम के सदस्य रह चुके थे। पलामू जिला के हैदरनगर प्रखंड मुख्यालय में मां दुर्गा की प्रतिमा विसर्जन जुलूस के दौरान 101 लोगों पर दर्ज मुकदमा के विरोध में हैदरनगर बाजार की बंद दुकानें चौथे दिन बुधवार की सुबह से खुल गई है। बता दें, व्यवसायियों ने उपायुक्त के आश्वासन के बाद अनिश्चितकालीन बंदी को स्थगित कर दिया। जानकारी के अनुसार पलामू के सांसद विष्णु दयाल राम की पहल पर पलामू के उपायुक्त शशि रंजन व पुलिस अधीक्षक चंदन कुमार सिन्हा के साथ मंगलवार की देर शाम व्यवसायियों की बातचीत हुई। इसमें उपायुक्त ने आश्वासन दिया है कि टीम गठित कर पूरे मामले की निष्पक्ष जांच कराई जाएगी। धन्यवाद।
आवश्यक सूचना, दिन भर की तमाम खबर को जानने के लिए शाम पाँच बजे संध्या समाचार अपलोड किया जाता है, जिसे देखना ना भूले। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूले। धन्यवाद।